बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ नाज़रीन, सलामुन अलैकुम। मैं हूं साजिद रिज़वी और आप देख रहे हैं हमारा ख़ास प्रोग्राम Jeeto Magar Ilm Se. जी हाँ नाज़रीन, अपने इस प्रोग्राम में हर हफ्ते हम आपसे पूछते हैं पांच बेहतरीन सवाल और पूछे जाने वाले सवालों का सबसे पहले सही जवाब देने वाले तीन लोगों को इस प्रोग्राम की तरफ से बेहतरीन इनाम से नवाजा जाता है। तो इंतज़ार की घड़ी ख़त्म हुई और हो जाइए तैयार इस हफ्ते पूछे जाने वाले सवालों का जवाब देने के लिए। लेकिन आइए सबसे पहले एक बार हम नज़र डाल लेते हैं जो पिछले हफ्ते पूछे गए पांच सवालों के सही जवाब पर। पहला सवाल था, कितने हैवान के नाम से कुरान में सूरे है? सही जवाब है सात सूरा। दूसरा सवाल था, बाबुल हवाइज किस इमाम को कहा जाता है? सही जवाब है सातवें इमाम, इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम। तीसरा सवाल था, इल्म कीमिया छठे इमाम के किस सहाबी का इजाद करदा है? सही जवाब है जाबिर इब्ने हय्यान। चौथा सवाल था, छठे इमाम की मुद्दत इमामत कितने साल थी? सही जवाब है चौंतीस साल। पांचवा और आखिरी सवाल था, अरबिक लफ्ज़ फ़ातिर के क्या माना है? सही जवाब है खल्क करने वाला। तो जी हाँ नाज़रीन, आपने देखा ये पिछले हफ्ते पूछे जाने वाले पांच सवालों के सही जवाब हैं। अब वक्त हो चला है कि देखा जाए वो कौन तीन लोग हैं जिन्होंने पिछले हफ्ते पूछे गए पांच सवालों के सही जवाब सबसे पहले हमें भेजे हैं। पहले इनाम की हकदार हैं खतीजा बानो, टांडा, अंबेडकर नगर, यूपी। दूसरे इनाम की हकदार हैं महजबीन पालघर, महाराष्ट्र। और तीसरे इनाम के हकदार हैं अलमास तनवीर, थाने, महाराष्ट्र। आप तीनों को CHANNEL WIN की तरफ से बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करते हैं, क्योंकि पिछले हफ्ते जो पूछे गए थे पांच सवाल, सबसे पहले आप तीनों ने सवाल के सही जवाब भेजे थे। आप तीनों ही बेहतरीन इनाम के हकदार होते हैं। तो जी हाँ नाज़रीन, उम्मीद करते हैं इसी तरीके से हर हफ्ते पूछे जाने वाले पांच सवालों का सही जवाब देने के लिए आप हमेशा तैयार हैं। चलिए इंतज़ार की घड़ी ख़त्म होती है और नोट कर लीजिए सबसे पहले हमारा कॉन्टैक्ट नंबर, जिसमें पूछे गए पांच सवालों के सही जवाब सिर्फ और सिर्फ व्हाट्सएप के ज़रिए हमारे इस नंबर पे भेजने हैं। तो याद है हमारा नंबर, एक बार फिर से मैं अपने नंबर को आपको बताऊंगा। हमारा नंबर है nine six one nine six six seven five seven eight. याद रहे नाज़रीन, जब भी आप पूछे गए सवालों का जवाब भेज रहे हैं तो सबसे पहले अपना नाम लिखें और अपने शहर का नाम लिखें, अपना कॉन्टैक्ट नंबर लिखें, उसके बाद पूछे गए पांच सवालों के सही जवाब लिखें और हमें हमारे नंबर पर भेज दीजिए। तो चलिए उठाइए अपना मोबाइल फ़ोन और हो जाइए तैयार इस हफ्ते पूछे जाने वाले सवालों का जवाब देने के लिए। ये रहे इस हफ्ते के पांच बेहतरीन सवाल आपकी टीवी स्क्रीन पर।
पहला सवाल है, आलम गैर मुअल्लिमा किस खातून को कहा जाता है? पहला सवाल है, आलम गैर मुअल्लिमा किस खातून को कहा जाता है? दूसरा सवाल है, किसकी विलादत पर फरिश्ते रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुबारकबाद देने आए थे? दूसरा सवाल है, किसकी विलादत पर फरिश्ते रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुबारकबाद देने आए थे? तीसरा सवाल है, मौत शहद से ज़्यादा शीरी है, ये किसने कहा है? तीसरा सवाल है, मौत शहद से ज़्यादा शीरी है, ये किसने कहा है? चौथा सवाल है, किस फरिश्ते को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने शिफा बख्शी? चौथा सवाल है, किस फरिश्ते को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने शिफा बख्शी? पांचवा और आखिरी सवाल है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कान में अज़ान और अकामत किसने कही? पांचवा और आखिरी सवाल है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कान में अज़ान और अकामत किसने कही? तो ये रहे इस हफ्ते के पांच बेहतरीन और सबसे ज़्यादा आसान सवालात आपकी टीवी स्क्रीन पर थे। अगर आप में से किसी ने सवाल को ध्यान से नहीं सुना है या नोट डाउन नहीं किया है तो एक बार फिर से मैं इस हफ्ते के पांच बेहतरीन सवालात आपके सामने दोहराना चाहता हूँ। पहला सवाल है, आलम गैर मुअल्लिमा किस खातून को कहा जाता है? पहला सवाल है, आलम गैर मुअल्लिमा किस खातून को कहा जाता है? दूसरा सवाल है, किसकी विलादत पर फरिश्ते रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुबारकबाद देने आए थे? दूसरा सवाल है, किसकी विलादत पर फरिश्ते रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुबारकबाद देने आए थे? तीसरा सवाल है, मौत शहद से ज़्यादा शीरी है, ये किसने कहा है? तीसरा सवाल है, मौत शहद से ज़्यादा शीरी है, ये किसने कहा है? चौथा सवाल है, किस फरिश्ते को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने शिफा बख्शी? चौथा सवाल है, किस फरिश्ते को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने शिफा बख्शी? पांचवा और आखिरी सवाल है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कान में अज़ान और अकामत किसने कही? पांचवा और आखिरी सवाल है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कान में अज़ान और अकामत किसने कही? Jeeto Magar Ilm Se प्रोग्राम आपका बेहद शुक्रगुजार है। हर हफ्ते पूछे जाने वाले पांच सवालों का सही जवाब आपने हमेशा हमें भेजे। इसी के ऊपर आपके लिए एक खुशखबरी है, लेकिन ये खुशखबरी मैं आपको इंशाअल्लाह अगले हफ्ते के एपिसोड में बताऊंगा। उम्मीद करता हूं कि हर हफ्ते पूछे जाने वाले सवालों का जवाब आप इसी तरीके से भेजते रहेंगे और बेहतरीन इनाम हमारे इस प्रोग्राम से हासिल करते रहेंगे और साथ ही साथ आप इल्म भी हासिल करते रहेंगे। चलिए इसी के साथ देखना ये होगा कि अगले एपिसोड में कौन होते हैं वो तीन लोग जो बेहतरीन इनाम के हकदार होते हैं और सबसे पहले हमें पूछे जाने वाले सवालों का जवाब देखते हैं। देखते रहिए CHANNEL WIN। शुक्रिया, खुदा हाफिज़।